बिसमिल्लाहिर्रह्मालीर्रहीम असलाम अलेकुम स्टुदेंट्स वेलकुम तो आनलाइन कलासिस एंद फ्री एड्यूकेशन फॉर अलेकुम डेर्ट सुदेंट्स मैसल्फ शहजाज शरीफ कंपूर सांस टीचर आज का लेक्चर नंबर 8 क्लास 9 के लिए है और लेक्चर क्यूटर के इस्तमालात मीन कंप्यूटर आज जैसे कि मैं पते कि कंप्यूटर डिफरेंट फील्ड में यूज हो रहा है तो उस हवाले से आज हम डिसकस करेंगे तो पहले-पहले हमारे पास रहा है रोल अफ कंप्यूटर एज वी आलरेड़ी नो इबाउट देट है भले वो एजूकेशन हो भले वो बिजनेस परपोस हो भले वो डिफेंस हो चाहे जो भी फील्ड हो कंप्यूटर उसमें एक वाइटल रोल प्ले कर रहा है तो यूज़िस के हवाले से बात करें तो आज हम दो यूज़िस पढ़ेंगे एजूकेशन एंट बिजनेस यह द परपोस पर कंप्यूटर कैसे यूज़ हो रहा है तो यह दो पॉइंट आज के लेक्चर नबर एट में डिसकस करेंगे तो देखते हैं लेक्चर के तरफ बढ़ते हैं तो लेक्चर नबर एट क्लास 9 यूज़िस ऑफ कंप्यूटर इन डिफरेंट फील्ड जो के हमारा तालीम में जो के हमारे आजकल जितने भी एजुकेशन स्कूल्स हो गई कॉलेज़ जो गई यूनिवर्सिटी जो गई हर जगह कंप्यूटर एक एहम किरदार अदा कर रहा है पॉर्ड आफ स्कूल एंड कॉलेज़ जैसा कि मैंने आपको बताया है कि कंप्यूटर जरूरत बन गया है हिस्सा बन गया है स्कूलस को कॉलिज जिस का भले वह प्राइवेट स्कूलस ओं कॉलिज जो या जितने भी तालीमी इदारे हैं यूनिवर्सिटी जैं वहाँ कंप्यूटर बहुत ही एहम इर्दकिर्दार अदा कर रहा है next point है easier for students for searching information computer जैसे ही education में एंटर हुआ तो students के लिए ये बहुत ही असान हो गया कि वो different किसम के topics को सर्च करके information को collect कर सकें भले वो topics notes के हवाले से हो भले वो book के topics के लिहास से हो भले वो difficult words के meanings हो या explanation हो या lectures हो तो वो online lectures देख सकते हैं और different किसम की information search कर सकते हैं अपने study के हवाले से next topic है easier to store information आजकल computer की वज़ा से बहुत असान हो गया है कि हम information जो हमार पास हिदायात होती हैं जैसे कि हमार पार books हो गई lectures हो गए या कोई भी topics हो गई हम computer में असानी से जमा कर सकते हैं store कर सकते हैं on computers computers में then maintaining handwriting notes मतलब जो हम हाथ से notes लिखते थे वो आजकल दोर खताम हो चुका है आजकल computer available है हम easily notes को compose करके उसको soft copy में convert कर सकते हैं जो के हमार पास handwriting notes थे वो hot copy होते थे hot copy कहलाते थे that we can touch और अब हम उनको easily soft copy में convert कर सकते हैं soft copy कौन से होती है जो electronic form में हो computer में से वो no more limited in classroom जो आजकल हमारे पास education है तालीम है वो classroom तक महदूद नहीं है computer जैसे हमारे पास develop हुए थे तो हमारे पास ये एक advantage है कि हम online study introduce हो चुकी है आजकल computer की different lectures हैं जो online youtube पर भी available हैं आप कोई भी topic सर्च करना चाहें easily youtube पर सर्च कर सकते हैं और आप different essay colleges हैं जो online study provide कर रहे हैं तो आजकल की जो study है वो college या school या university तक महदूद नहीं है हम easily online lectures लेकर study complete कर सकते हैं तो यह important role था education में computer का कि computer कैसे role play कर रहा है education के अंदर तो बढ़ते हैं next point की तरफ जो कह हमारे पास uses of computer in business so computers are extremely important in business computer बहुत ही ज्यादा एहम है business में extremely means बहुत ही ज्यादा एहम हो चुका है business में कारोबार में जैसा के किस-kis purpose के लिए यूज होता है ordering products हम different किसम के products को online order कर सकते हैं जैसा कि हमारे पास आजकल coffee ने e-commerce वाली websites आ चुकी है जैसा कि हमारे पास draws.pk को कर सकते हैं product का हम कुछ भी मंगवा सकते हैं तो यह किस की बदोलत है computer की बदोलत है shipping information information could transfer कर सकते हैं from one point to another point तो यह भी हमारे पास computer के through असान हो चुका है price checks in retail store different किसम की price checks हमा जो different किसम की shops and stores हैं जितने भी stores है आजकल वहाँ पर computer की ही मदद से काम लिया जा रहा है computer become requirements in business industry computer आजकल जरूरत बन चुकी है business industry में मतलब जितना भी कारोबार चलाया जा रहा है वो computer की ही बदोलत चल रहा है और computer ही की बदोलत असानी से चल रहा है तो यह था आजका lecture जिसमें हमने दो uses use किये हैं दो uses को explain किया है uses of computer in education and uses of computer in business lecture no.9 next video में तब तक के लिए take care Allah आफिस